नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पे आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप कि इस तरीके से एक्सल में हमारे पास जितने टैब होते हैं होम टैब इंसर्ट टैब पेज लेयाओट फार्मूला डेटा रिव्यू और व्यू न्यू टैब यह सारे इसका जो इसके अंदर और ऑप्सवान रते हैं इन सब का जो काम रता है आज आपको एक-एक करके बताने वाले हैं जैसा कि यहाँ पर पहला आपका आता है हों होम टै क्या काम होता है stylus का क्या काम होता है sel एससे क्या करते है इड Wagija से क्या करते हैं अगर हम बात करीं insert में अभ吧 नहीं पर दिखें पहला इस में जो option आपका बना हुआ है एक तरीके से एक टेबल से इलस्टिटरेशन एडा इनस चार्ट सै इस पेक लाइन सै puisque वाइन सैं टेckets है symbols है अब इन सब का अलग अलग काम होता है दोस्तों अगर हम बात करें पेज लेओट का इसमें पेज से एंदstar hem काम कर सकते हैं जैसे पेजदें कोई थीमे करना है इस ओप्जन मेंisz करंज सकते हैं अगर हमें पेज को fit करना है print करने से पहले तो इस option में जा सकते हैं sit option अगर हमें sit से recording कोई काम करना है माली जी जो हमारे पास ruler दिख रहा है row and column का यहां पर जो हमारे पास box दिख इसको अटाना चाहते हैं तो green line यहां से अटा सकते हैं देख सकते हैं साथ हो गया उसके साथ साथ यहां पर दिया है arrange अगर हमने कुछ photo image उसको लाया हुआ अगर एक पर आ गया photo उसको नीचे उपर यहां से कर सकते हैं अब बात करते हैं formula का जो formula type होता है दोस्तों इसमें function library होता है यानि आपके अगर formula याद नहीं एकसल में तो आप यहां से formula को ला सकते हैं इंसर्ट कर सकते हैं जो कि अलग अलग है उसके बाद define नेंस दिया है अगर आप अपने page पे कोई ऐसा मतलब chapter बनाना चाहते हैं तो आप define नेंस में जाकर कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों इसमें अगला आता है आपका formula auditing अगर आपके formula में कोई changes करना है तो आप यहां से कर सकते हैं उसके बाद यहां है calculation अगर आपको यहां से कोई भी calculation करना है तो आप यहां से easy तरीके से calculation कर सकते हैं उसके बाद यहां पर अगला जो टैब आता है डेटा इसमें आपका डेटा से रिलेटेड कर सकते हैं यानि एक तरीके से डेटाबेस से काम कर सकते हैं उसके बाद यहां पर अगला जो आता है रिव्यू का मतलब होता है कि इसमें आपका जो भी लिखे हैं टेक्स कैसा दिखेगा कैसा नहीं वो सारा काम कर सकते हैं साथ में यहाँ पर एक न्यू टैप का अपसन होता है अगर आप इसमें कोई अधर चीज एड़ करना चाहते हैं तो यहाँ से आप एड़ कर सकते हैं यह दोस्तों कुछ complete टैब हैं जिसके बारे मैंने complete बताया अब आपको इ एक टैप दो तीन चार पांच छे साथ आठ यानि एड़ देस में आपको इस सारे पार्ट कंप्लीट कर देंगे तो तब तक के लिए इतना ही तब तक के लिए थैंक्यू गूड़ वाय टेक केर मिलते हैं नश्ट वीडियो पे और नश्ट वापे पर तक के लिए जैए